आज हम लोग देखने वाले हैं दशमलव भिन्न का भाग टू। अगर पहला भाग आप लोग नहीं देखे हैं तो चैनल पर जाइए, प्ले लिस्ट चेक कीजिए, आपको सभी एक जगह पे मिल जाएगा। तो भाग टू में आज हम लोग बहुत इजी इजी प्रश्न देखेंगे, क्योंकि दशमलव भिन्न में ऐसे प्रश्न हमेशा पूछा जाता है। आप प्रीवियस क्वेश्चन अगर उलट के देखिएगा तो आप लोग को पता चल जाएगा कि ऐसा प्रश्न आता है या नहीं। तो एन टी पी सी में पूछा गया था, कह रहा मूल्यांकन करें, बोला zero point six two three two three के पावर इसको बार पढ़ते हैं। तो इसको सोल्व कैसे कीजिएगा आप लोग, तो इसको सोल्व करते हैं हम, आप लोग सिर्फ देखिए, आप लोग को पता चल जाएगा कि कैसे ऐसे प्रश्न को सोल्व करते हैं। दिया गया है सिक्स पॉइंट टू थ्री, इसके पावर दिया है बार, <clears throat> बार दिया गया है, तो इसको बार पढ़ते हैं, ठीक है। तो ऐसे प्रश्न को कैसे सॉल्व करते हैं, तो जिस, जिसके ऊपर बार होता है उसके बदले में जितना अंक पे बार होता है उतना नाइन होता है, उतना नौ होता है नीचे, ठीक है। आप लोग याद रखिएगा, जितना अंक पे बार होता है उतना नाइन होता है, जितना अंक पर बार नहीं होता है उसके बदले में जीरो होता है। तो देखिए दो के पावर दो और तीन पर बार है, छः पर बार नहीं है, तो इसको सोल्व कैसे कीजिएगा, तो जो संख्या पर बार नहीं होता है उसके लिए जीरो होता है, और जितने संख्या पर बार होता है उसके लिए नौ नौ होता है, ठीक है। तो देखिए दो संख्या पर बार है तो दो को नाइन होगा, और तो इसको हम लोग बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाइएगा तो देखिए दिया है संख्या दो थ्री, तो देखिए जिस पर बार नहीं होता है तो वो घटता है, तो देखिए छः पे बार नहीं है तो ये इसको घटा देंगे। और हम बताए थे आपको कि जितने अंक पे बार होता है उतना नौ होता है। तो देखिए दो अंक पर बार है, दो और तीन पर बार है, दो गो नाइन लिखेंगे, ठीक है। और जिस पर बार नहीं होता है उसके लिए जीरो होगा, ठीक है। तो इसको घटाइएगा, छः सौ तेईस में छः घटाइएगा तो छः सौ सत्रह होगा बटा नौ नौ जीरो होगा। इसको देखिए ऑप्शन नंबर कौन सा है, बस ये क्वेश्चन बन गया, बस यही पूछ रहा था कि मूल्यांकन इसका कितना आएगा, तो इसका मूल्यांकन कितना है, तो देखिए सी में छः सौ सत्रह बटा नौ नौ जीरो, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो गया। तो इसको आप लोग देख के भी ऐसी आंसर मार दीजिएगा, बस आपको बताने के लिए इतना मैं लिखा हूँ। देखिए जिस बस इतना आपको याद रखना है कि जिस पे बार होता है उसके लिए दो गो नौ <clears throat> जितना संख्या पर बार होता है उतना नौ होगा, और जिस संख्या पर बार नहीं होता है तो जीरो होता है उसके लिए। तो जिस बार छः पर बार नहीं था उसको घटा दिए, और जो संख्या पर बार था उसको लिए दो गो नाइन लिख दिए क्योंकि दो गो पर था, और ये छः के लिए जीरो, इसको घटा के सोल्व कीजिएगा तो बस यही आएगा आंसर।
अगर पहला प्रश्न में आप नहीं समझें तो दूसरा प्रश्न देखिए। दूसरा प्रश्न क्या कह रहा है, दिया गया है जीरो पॉइंट वन एट, इसके पर सिर्फ एट पे बार है, तो हम क्या बताए थे, जिस पर बार नहीं होता है वो घटता है। तो संख्या दिया है अठारह, एक पर बार नहीं है तो उसको सं, उस संख्या को घटा देंगे, और जितने संख्या पर बार होता है उतना नौ लिखते हैं। देखिए एक संख्या पर बार है तो एक नौ लिखेंगे, और जो संख्या नहीं है उसके लिए एक जीरो लिखते हैं, क्योंकि एक के देखिए एक पर बार नहीं है तो उसके लिए उस संख्या के लिए जीरो लिखते हैं। तो अठारह में से एक जाएगा तो सत्रह और नब्बे। देखिए सत्रह बटा नब्बे किस संख्या कौन सा ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर बी। तो उम्मीद करते हैं कि ऐसे प्रश्न को आपको सॉल्व करना आ गया होगा। ये क्वेश्चन हमेशा R R B, N T P C, group D, R P F, constable वगैरह में पूछता है हमेशा। आप प्रीवियस क्वेश्चन उलट के देखिएगा, हमेशा ऐसे प्रश्न आते रहता है। तो उम्मीद करते हैं ऐसे प्रश्न आप सॉल्व कर दीजिएगा। आप देखते ही हम मानते हैं कि ऐसे प्रश्न आज बहुत आसान आसान लाए हैं, मानते हैं, लेकिन यही प्रश्न बार बार जो आसान रहता है वही बार बार पूछता है। तो आप लोग उम्मीद बना के रखिए कि ऐसे प्रश्न हमेशा रेलवे पूछता ही है। प्रश्न संख्या थ्री देखेंगे। थ्री में क्या बोल रहा है, सरल कीजिए। कुछ संख्या दिया गया है, इसको सरल करने के लिए बोल रहा है। तो ऐसे प्रश्न को सरल करना मानते हैं कि आपको आता है, लेकिन थोड़ा सा देख लीजिए कि ऐसे प्रश्न को कैसे सॉल्व करते हैं। कुछ कन्फ्यूजन होता है ऐसे प्रश्न में, तो इसको सरल कैसे करेंगे। दिया गया है संख्या तीन बटा सात पूर्णांक एक बटा तीन प्लस तीन बटा तीन एक बटा सात दिया गया है। तो इस, इसको पहले हम लोग भिन्न भिन्न को हटा देंगे। तो भिन्न को हटाने के लिए ये दोनों में गुना होता है, इसको प्लस करते हैं, ठीक है। तो तीन सत्य इक्कीस, इक्कीस और एक बाईस, बाईस बटा तीन प्लस सत्य के इक्कीस, इक्कीस बटा बाईस, ये भी हो जाएगा बाईस बटा सात, ठीक है। जो नीचे संख्या रहता है, देखिए तीन बटा बाईस बटा फिर डबल बटा आ गया, ये भी बटा है, ये भी बटा है। देखिए तो बटा का जो नीचे रहता है ऊपर चला जाता है, ठीक है, ऊपर जाके गुना होगा, यहाँ पे भी है। तो इसको तीन गुने तीन बटा बाईस प्लस तीन गुने सात बटा बाईस, इसको आपको लिखने के लिए मैं ऐसे गुना करके बताऊं कि आपको समझ में आ जाए। तो इसको अब कैसे लिखेगा, तीन तिहाई के नौ, नौ बटा बाईस हो गया, प्लस का चिन्ह है तो प्लस लिखेंगे, सत्ती के इक्कीस बटा बाईस, इसको अब एलसीएम लिखेंगे। बाईस का एलसीएम कितना होगा, तो बाईस ही होगा, तो बाईस में भागा दीजिएगा, बाईस से तो एक, एक टाइम्स लगेगा, तो नौ प्लस इसमें भी एक तो इक्कीस, इक्कीस और नौ कितना हो जाएगा तीस, तीस बटा बाईस। तीस बटा बाईस को और छोटा कीजिए तो पंद्रह से काट दीजिए, पंद्रह दूना तीस और ग्यारह दूना बाईस, पंद्रह बटा ग्यारह। अभी भी आंसर नहीं आया, अभी भागा दीजिए तो भागा दीजिएगा इसको, तो भागा देने के बाद आएगा, भागा देने के बाद आएगा ग्यारह एक चार बटा ग्यारह। देखिए ग्यारह, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह में चार जोड़ेंगे तो पंद्रह, पंद्रह बटा ग्यारह वही हो गया ना। देखिए तो भागा देने के बाद ये आता है, तो ऑप्शन नंबर देख लीजिए कौन सा, ऑप्शन नंबर बी। तो इस प्रश्न को इस तरह सोल्व करते हैं। बस कन्फ्यूजन कहाँ था आप लोग के, यहाँ पे नीचे वाला जो होता है इसको लोग भागा दे देते हैं यहाँ इसमें, तो ऐसा नहीं होता है, डायरेक्ट ऊपर ही जाता है, ठीक है। तो बस यही समझाने के लिए प्रश्न आप लोग के बीच लाया हूँ। ये प्रश्न आरपीएफ में पूछा गया था और जेई में पूछा था और एनटीपीसी में पूछा है, 2021 में भी पूछा है। आप लोग प्रीवियस क्वेश्चन उलट के देख लीजिएगा। प्रश्न संख्या फोर क्या है, कुछ समीकरण दिया गया है, बोल रहा है सरल कीजिए। तो ऐसे प्रश्न को कैसे सरल कीजिएगा, तो सरल कीजिएगा। पहले प्रश्न हम लोग लिखते हैं दो बटा सात प्लस तीन बटा पाँच है, फिर भागा है दो बटा पाँच है प्लस दो बटा सात है। इसको सरल करने के लिए बोल रहा। तो देखिए इसको पहले एलसीएम लिखें, सात पाँच के एलसीएम लिखेंगे तो एलसीएम सात पच्चीस पच्चीस पैंतीस होता है। पैंतीस में सात से पाँच से भागा देंगे तो सात पच्चीस पैंतीस, पाँच आया और ऊपर में होता है गुना, तो पाँच दूना दस हो जाएगा। यहाँ हो जाएगा पाँच सत्ते पैंतीस और सत्य की इक्कीस, यहाँ इक्कीस हो जाएगा। भागा का चिन्ह है तो भागा देंगे, फिर यहाँ एलसीएम देंगे तो सात पच्चे पैंतीस सेम आया, फिर सात आएगा, सात दूना चौदह आएगा, प्लस सात पाँच, पाँच दूना दस। देखिए पाँच से भागा दीजिएगा पैंतीस में तो सात आएगा, सात दूना चौदह होता है, फिर प्लस का चिन्ह है प्लस, पाँच से भागा दीजिएगा पैंतीस, सात से भागा दीजिएगा पैंतीस में तो पाँच आएगा, पाँच दूना ऊपर में गुना होता है दस, ठीक है। अब इसको हम लोग सोल्व करेंगे। इकतीस सॉरी इक्कीस और दस कितना होता है, तो दस बीस और दस तीस इकतीस, इकतीस बट्टा पैंतीस, भागा का चिन्ह है तो भागा देंगे। इसको जोड़िएगा तो दस दस बीस और चौबीस, चौबीस बटा पैंतीस। अब देखिए भागा को हम हटा रहे हैं, भागा को हटाइएगा आप तो इकतीस बटा पैंतीस है, भागा दीजिएगा तो उलट जाता है, तो चौबीस बटा पैंतीस है तो पैंतीस बटा चौबीस हो जाएगा, ठीक है।
अब देखिए पैंतीस से पैंतीस कट गया तो इकतीस बटा चौबीस, तो इकतीस बटा चौबीस देखिए कौन सा ऑप्शन में है, इकतीस बटा चौबीस ऑप्शन नंबर ए में है। तो ऐसे प्रश्न को ऐसे सॉल्व करेंगे। ये प्रश्न पूछा गया था आर आर बी जे ई इकतीस पाँच दो हज़ार उन्नीस शिफ्ट टू में पूछा गया था और आर पी एफ में पूछा गया है, नौ आठ अठारह को पूछा गया था शिफ्ट थ्री में, और लोको पायलट और ग्रुप डी में भी पूछा गया है ये प्रश्न। तो इसलिए ये प्रश्न को मैं शामिल किया था कि ऐसे प्रश्न को इस तरह के सॉल्व करेंगे, ठीक है। एकदम बेसिक आपको बताएं हैं, और अगर इसको एक बार बनाने के लिए सीख जाइएगा तो आपको माइंड में यहीं पे कर देना, पैंतीस पैंतीस से देना है भागा, बस आपको माइंड में ही कर देना, बस आपको बताने के लिए इतना लिखा हूँ। प्रश्न संख्या फाइव है, कह रहा है एक पूर्णांक दो बटा तीन का व्युत्क्रम अनुपाती क्या होगा। व्युत्क्रम अनुपाती उसको कहते हैं जो उल्टा लिखा जाता है। तो कितना संख्या, ऐसे प्रश्न को कैसे सॉल्व कीजिएगा, तो कह रहा है एक पूर्णांक दो बटा तीन, इसको सॉल्व कीजिएगा तो तीन एकम तीन और तीन दो पाँच, तो पाँच बटा तीन। अब कह रहा है व्युत्क्रम इसको लिखिए, व्युत्क्रम लिखने पर, लिखने पर इसका व्युत्क्रम पाँच बटा तीन का, पाँच बटा तीन का व्युत्क्रम क्या हो जाएगा, तो तीन बटा पाँच होगा। तो तीन बटा पाँच देखिए कहाँ पे, तीन बटा पाँच ऑप्शन नंबर बी। तो इसको सिर्फ यहीं पे माइंड में कर देना था और इसको उल्टा कर देना था, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों का शेयर कीजिएगा। आपका एक लाइक मुझे मोटिवेट करता है, तो लाइक करना नहीं भूलिएगा। कल थोड़ा अच्छा अच्छा और प्रश्न लाएंगे, थोड़ा सा लॉन्ग रहेगा और थोड़ा सा कैलकुलेटिव था, तो थोड़ा इसके लिए माफ़ी चाहते हैं कि थोड़ा आसान आसान आज ले लाए हैं, कल थोड़ा सा डिफ़िकल्ट लाएंगे, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।